हेलो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, कैसे हो आप लोग? तो भाई साहब स्वागत है आपका एक और नेक्स्ट वीडियो में। बात करने वाले हैं आज जो हमारे सामने गाड़ी खड़ी है किया की H T K plus variant है सोनेट, ठीक है, किया की सोनेट है। तो ये जो मॉडल है इसका, इसमें आपको क्या क्या फीचर्स मिल रहे हैं, ठीक है, टॉप मॉडल से नीचे वाला मॉडल है, कितने रुपए में मिल रही है, क्या क्या फीचर हैं, और इसकी शेप बिल्कुल देख लो भाई साहब, फेस लिफ्ट बिल्कुल चेंज हो गया है। मन की संतुष्टि है ये गाड़ी, मतलब मन को संतुष्ट करने वाली है। और प्राइसिंग सुनेंगे आप तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ जाएगा। प्राइसिंग के बारे में भी बताऊंगा, फीचर के बारे में बताऊंगा, सब चीज़ों के बारे में, सब चीज़ें वन बाय वन करके बात करेंगे सबके बारे में डिटेल में, ठीक है। सबसे पहले भाई साहब इसकी मैं प्राइसिंग आपको बता देता हूँ। अंडर टेन लैक्स, अंडर टेन लाख यानी कि नौ लाख नब्बे हज़ार रुपये में इसका एक्स शोरूम प्राइस आपको देखने के लिए गाड़ी का मिल। वहीं जो गाड़ी के लुक्स हैं, ओवरऑल लुक्स देख लो यार, कितने धांसू और कितने सारे चेंजेस हुए हैं गाड़ी में, ठीक है। सबसे पहले तो अगर मैं बात करूं, दिखाना चाहूँ आपको फ्रंट से देखो, मतलब इसकी ग्लॉसी ब्लैक कलर की ग्रिल टाइगर नोज़ में कितनी ज़्यादा लाजवाब, कितनी ज़्यादा मस्त लग रही है, एकदम खतरनाक। डीआरएल इसके अंदर मिल जाते हैं और यहाँ पे सिल्वर कलर की साटन फिनिश के साथ यहाँ पे पहले क्रोम मिलता था, अब ये सिल्वर कलर की फिनिश दे दी गई है, ठीक है। इसी प्राइस रेंज में आपको डीआरएल यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है, ये आपको दिख रही होगी, ठीक है। यहाँ पे आपको नीचे इंडिकेटर, यहाँ नीचे फोग लैम्प की प्लेसिंग है, ठीक है। एक चीज़ और दिखाऊंगा मैं आपको इसमें, ठीक है भाई, ये यहाँ पे देखो अंदर हाइलोजन का सेटअप मिलता है, हाई बीम लो बीम के लिए बल्ब काम करते हैं, ठीक है। मगर अगर आप इन्हें चाहें तो एलईडी में भी लगवा सकते हैं, ठीक है। और आपका बल्ब बेस ही इसमें हाइलोजन का काम किया गया है। और इसमें एक चीज़ और देखो, सेंसर्स, मतलब रिवर्स सेंसर के साथ साथ आपको आगे भी सेंसर्स मिल रहे हैं, ये चीज़ देख लो। सत्रह सौ नब्बे एम एम की चौड़ाई मिलती है इसमें आपको। सिल्वर कलर का नीचे भी एक स्क्लिप प्लेट दिया गया है, ग्लॉसी ब्लैक नीचे भी है। और ये ओवरऑल लुक निकल ओवरऑल लुक इस तरीके का आपको निकल के आता है। और यहाँ पे देख लो बिल्कुल टाइगर नोज ग्रिल दी गई है और सत्रह सौ नब्बे एम एम की इसकी चौड़ाई है, जो कि मैंने आपको बताया है। अब चलते हैं थोड़ा साइड प्रोफाइल की तरफ। भाई साहब साइड प्रोफाइल में अगर मैं इसकी लेंथ की बात करूंगा आपसे तो चार मीटर के अंदर अंदर इसकी लेंथ आपको देखने के लिए मिल जाती है। Three double nine M M के इसमें आपको लेंथ मिल जाती है, ठीक है, चार मीटर के अंदर ही। वहीं जो इसके व्हील हैं आर सिक्सटीन के व्हील इसमें आपको देखने के लिए मिलेंगे। और ये आपको देखने में अलॉय लग रहे होंगे, बट ये फ्लैक्स व्हील ही हैं, व्हील कैप इसके ऊपर लगाए गए हैं। तो ये साइड प्रोफाइल में कुछ इस तरीके की बातें आती हैं निकल के। और इसके अंदर मैं व्हील बेस की बात करूं तो भाई साहब इसमें आपको बहुत ही बड़ा सा लग्जूरियस सा पच्चीस सौ एम एम का व्हील बेस में देखने के लिए मिलेगा और दो सौ पाँच एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस, ये चीज़ इसमें आपको देखने के लिए मिलेगी, जो कि बहुत ज़्यादा बढ़िया है, ठीक है। Body door colour, body door colour में ही आपको डोर हैंडल्स मिल जाते हैं, ये चीज़ बहुत ज़्यादा ऊपर रूफ, तो ऊपर रूफ रेल हो गई, बॉडी कलर डोर हैंडल्स इसमें आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। बात करेंगे इसके मिरर्स की, तो इसके जो ओ आर बी एम सी इस पे हैं, इस पे ही इंडिकेटर की प्लेसिंग है और ये एडजस्टेबल विथ ठीक है, ये सब कुछ अंदर से ही आप इसको बटन से ही कर सकते हैं, मतलब इसको फोल्ड कर सकते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं बटन से ही, ठीक है। ऊपर रूफ रेल हो गई, बी पिलर पूरा ब्लैकड आउट मिलता है, इसकी मैंने लेंथ आपको बता दी है। वहीं इसकी बात करते हैं फ्यूल टैंक कैपेसिटी की, 45 लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी इसमें आपको मिल जाती है। तो भाई साहब ये पूरी प्रोफाइल ओवरऑल हो गई। अब चलते हैं, तो अब आ जाते हैं हम इसके पीछे की प्रोफाइल पे। पीछे की प्रोफाइल से बात करेंगे, ठीक है। इसमें पीछे आपको क्या क्या चीज़ें मिल रही हैं, सबसे पहले तो कनेक्टेड डी आर, ये कनेक्टेड लाइट देख लो, बिल्कुल भाई साहब पीछे की टेल लाइट कनेक्टेड मिल रही है, जो कि वैसे आजकल हर फेसलिफ्ट में ये चीज़ें देखने के लिए मिल जाती है, मगर शाम होते ही ये आपकी जल जाती है, जो कि बड़ी लाजवाब आपको देखने के लिए मिल जाएगी। यहाँ पर आपको स्टॉप लैम्प मिल जाएगा ऊपर यहाँ पे, और यहाँ नीचे इंडिकेटर की प्लेसमेंट मिल जाती है, ठीक है। यहाँ पे दो दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स, ये चीज़ें मिल जाएंगी। सिल्वर कलर की ग्लॉसी में आपको स्क्लिप प्लेट इसमें आपको ये वाली देखने के लिए मिल जाती है। और हाँ, एक चीज़ कैमरा, कैमरा इसमें आपको यहाँ पे अभी दिखा देता हूँ आपको, यहाँ पे नीचे यहाँ पे देखने, देखने के लिए मिल जाता है, वो नीचे स्टॉप लैंप है, ठीक है। और इसमें आपको वाइपर चीज़ नहीं मिलती है, यहाँ पे वाइपर नहीं है। डिफोगर मिल जाएगा यहाँ पे आपको, और ऊपर हाई माउंट स्टॉप लैंप और ऊपर शार्पन एंटीना, ठीक है। ये हो गई बाहर बाहर की पूरी की पूरी रेयर लुक, बाहर से गाड़ी हो गई। अब बात करेंगे हम इस गाड़ी के अंदर से, अंदर से क्या क्या चीज़ें मिलती हैं वो वाली बात अब कर। सब सबसे पहले मैं आपको चाबी के दर्शन कराना चाहूँगा। इस तरह की बड़ी स्मार्ट सी एकदम मस्त वाली चाबी मिल रही है इसमें आपको देखने के लिए। तो ये लॉक अनलॉक का है, ये अनलॉक का है सेकंड नंबर, और ये थर्ड नंबर वाला जो है ये बूट का है, ये बूट अनलॉक कर देगा, ठीक है। और यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर भी मिल जाता है, चाबी चाबी को जेब में रखो, रिक्वेस्ट सेंसर से काम हो जाता है। अंदर का पूरा माहौल इस तरीके का, चाबी को रखते हैं साइड में। अब बताता हूँ थोड़ा सा मैं आपको गाड़ी के इंटीरियर के बारे में। तो इसमें आपको देख लो चारों दरवाजे पर तो चार स्पीकर्स मिल रहे हैं सिल्वर कलर के, अब साटन फिनिश यहाँ भी देखने के लिए मिल रही है। अंदर गाड़ी में पूरी में सिल्वर कलर की फिनिश है, क्रोम को हटा के सिल्वर का काम किया गया है। यहाँ पे सॉफ्ट टच कुछ नहीं है, पावर विंडो के कंट्रोल्स हैं, और बीम कंट्रोल्स हैं, और ऑटो अप डाउन के यहाँ पे कंट्रोल मिल जाते हैं एडजस्ट करने के लिए, और बीम को यहाँ पे मिल जाते हैं, ठीक है। ये हो गया। तो चारों डोर पे स्पीकर्स, दो ट्विटर की प्लेसमेंट, एक ये रही और एक आपको वहाँ मिल जाएगी, ठीक है। तो जो इसका साउंड है बढ़िया है। यहाँ बोतल होल्डर, अम्ब्रेला होल्डर नीचे आपको दरवाजे पे मिल जाता है, ठीक है। ये हो गई चारों पांचों चीज़ें ये दरवाजे के बारे में। आप सीट्स के बारे में देख लेते हैं थोड़ा सा, अंडर थाई सपोर्ट भी बढ़िया मिलेगा इसके अंदर आपको। तो हाइट एडजस्टमेंट इसमें आपको मिल जाएगा सीट में देखने के लिए। और भाई साहब इतने कम प्राइस में अंडर टेन लाख में ये गाड़ी आ जाती है, H T K plus variant है जो कि मैंने आपको बताया, ठीक है, बहुत सारे फीचर्स के साथ। अंडर थाई सपोर्ट आप देख लो, बहुत बढ़िया। पहले थोड़ी सी प्रॉब्लम आई थी, अब वो चीज़ दूर कर दी गई है प्रॉब्लम। छः एयरबैग्स मिल जाते हैं इस पर आपको साइड के, ठीक है। यहाँ पे आपको दो मिल रहे हैं, दो पिलर्स पे मिल रहे हैं, दो फ्रंट पे मिल जाते हैं। छः एयरबैग इसमें आपको मिल जाते हैं। अंदर बैठ के बात करेंगे गाड़ी में, ये देखो पूरा का पूरा इंटीरियर कुछ लाजवाब वाला इस तरीके का आपको Kia Sonet H T K plus variant में मिल जाता है। Push engine start stop button यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। अब ऑन कर लेते हैं इग्निशन को। इग्निशन ऑन करने के बाद इस तरीके का लुक आता है। ये जो हमारा सेंटर कंसोल है, हैजार्ड लाइट यहाँ पे मिलेगी, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल यहाँ पे आपको मिल जाता है सिल्वर कलर की फिनिश के साथ। और देखो इसकी आपकी फिनिश। और एक चीज़ और, ये मतलब कंट्रोल किया गया है इसके ऊपर, जो आप ये फिल्म देख रहे हो इसको प्रोटेक्ट करने के लिए लगाई गई है, इसको हटाने की ज़रूरत। एट इंच का इसमें बड़ा सा आपको इंफोटेनमेंट देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। Android Auto, Apple CarPlay wireless supported होता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है, ठीक है। यहाँ पे कुछ इस तरीके का आप देख रहे हो, ये ग्लॉसी ब्लैक कलर के इस तरीके से कुछ प्रोटेक्शन दी गई है, ये भी देखने में बहुत अच्छी लग रही है। यहाँ से लेके यहाँ तक पूरी एक टी एफ टी दी गई है इसमें, जो कि पूरे ही देखने में बढ़िया लगती है। तो मैनुअली यहाँ पे ट्रांसमिशन है, यहाँ पे मिल जाता है। बैक गियर इंगेज करेंगे तो यहाँ पे बैक कैमरा गाइडलाइन चालू, ये सारी चीज़ें आप यहाँ से देख सकते हैं, इसको मूव करके देख सकते हैं। यहाँ फ़ोन रखने के लिए स्पेस मिल जाता है ऊपर, और यहाँ पे आपको टाइप सी की चार्जिंग कनेक्टिविटी मिलेगी, जो कि फास्ट चार्ज आप कनेक्ट करोगे तो आपके फ़ोन में लिखा हुआ आएगा फास्ट चार्जिंग, ठीक है। ट्वेल्व वोल्ट चार्जिंग सॉकेट यहाँ पे मिल जाता है, अट्ठारह वोल्ट की सपोर्टेड चार्जिंग मिलती है। यूएसबी पोर्ट यहाँ पे टू कप होल्डर्स मिल जाएंगे आपको, यहाँ पे बोतल भी रख सकते हैं आप, कप होल्डर्स के साथ साथ एक बोतल भी यहाँ पे ईजिली आ जाती है। आर्म रेस्ट सॉफ्ट टच है और इसके अंदर ही स्पेस यहाँ पे मिल जाता है। तो ये देख रहे हो धांसू feature, I R B M auto day and night, ठीक है, एडजस्टमेंट यहाँ पे कब सनग्लास होल्डर है यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे आपको लाइट्स है और विद माइक यहाँ पे आपको कुछ नहीं मिलेगा, कुछ भी नहीं है, सिर्फ कार्ड होल्डर। यहाँ पे आपको मिरर मिल जाता है। और वहीं इसमें झांकें तो आपको ग्लोव बॉक्स में इस तरीके का स्पेस मिल जाता है, ठीक है। भाई सब आ जाते हैं यहाँ पे स्टेयरिंग में, यहाँ पे देख लें अंदर बाहर करके ऊपर नीचे करके, तो सिर्फ टिल्ट है, अंदर बाहर ही हो रहा है, तो टिल्ट है ये वाला, टेलीस्कोपिक इसमें नहीं मिलता है, ठीक है। और एक बात और यार, यहाँ पे इंफोटेनमेंट के सिस्टम और यहाँ पे लाइट के कंट्रोल्स हैं, ऑटोमेटिक लाइट्स जो हैं इसकी, ठीक है, मतलब रिफ्लेक्टर बेस हैं बट ऑटोमेटिक मिलती हैं, ये बहुत ज़्यादा बढ़िया है। मतलब ये एक नई फीचर के साथ चीज़ देखने को मिली है, ठीक है। और यहाँ पे आपका वाइपर के स्टॉक्स मिल जाते हैं देखने के लिए। और ये हो गया भाई साहब स्टेयरिंग, यहाँ पे स्टेयरिंग देख लेते हैं, ये पूरे यहाँ पे इंफोटेनमेंट के कंट्रोल्स यहाँ पे मिलेंगे, वॉइस कमांड के कंट्रोल्स मिल जाएंगे यहाँ पे, ठीक है। ये सारे बटन से यहाँ पे आपको अप डाउन करके यहाँ से कंट्रोल सब कुछ कर सकते हैं अपने मल्टीमीडिया, ठीक है। अब इसके राइट साइड में यहाँ पे बात करेंगे तो यहाँ पे जो ये बटन दिए गए हैं क्लस्टर के हैं, ठीक है। क्लस्टर को यहाँ से आप सफल कर सकते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ से इस तरीके से ट्रिप यहाँ पे शफल कर सकते हैं, देख सकते हैं, ठीक है। टेम्परेचर देख सकते हैं, टी पी एम एस इसमें आपको मिलता है, वो देख सकते हैं कि इस टायर में कितनी हवा है, कम है ज़्यादा है, सारी चीज़ें देखो यहाँ पे आपको दिखा रहा है, ठीक है। यहाँ पे आपको गेज दिखा देगा और यहाँ पे आपको जितनी भी सारी सेटिंग्स हैं, हैं आपकी क्लस्टर की, वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं शफल करके। यहाँ पे आपको डिजिटल फॉर्म में ही आपको स्पीड देखने के लिए मिल जाती है। यहाँ पे यहाँ पे आपको पूरा का पूरा टैको देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे आपका टेम्परेचर और यहाँ पे नीचे फ्यूल गेज देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो ये हो गए पूरे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की सारे डिटेल्स और यहाँ पे आप सेटिंग में चेंज करके देख सकते हैं। यहाँ पे आ जाते हैं इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन यहाँ हो गया, ठीक है, ये मैंने आपको दिखा दिया। इसके बराबर में ये वाला जो बटन मिलता है ये आपको ट्रैक्शन कंट्रोल का मिल जाता है, ठीक है। तो ट्रैक्शन कंट्रोल तो यार बहुत अच्छी चीज़ हो जाती है। यहाँ पे आप इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं और यहाँ पे इंजन स्टार्ट स्टॉप को नीचे मिलेगा और ये आपका मिल जाएगा पार्किंग सॉरी फ्रंट के सेंसर्स के लिए। अगर टू टू करती है किसी भी क्राउडेड एरिया में तो आप यहाँ से बंद कर सकते हो और बराबर में इसके लाइट लैब, ठीक है। अब पीछे यहाँ पे आपको ये सब चीज़ें मिलती है, देखो टॉप मॉडल वाली चीज़ें आपको थर्ड वेरिएंट में भी देखने के लिए मिल जाती है आजकल। ये सारी फैसिलिटीज़, ये सारी चीज़ें मिलती हैं, ठीक है। सॉफ्ट टच कोई नहीं है, बिल्कुल सेम यहाँ पे सिल्वर कलर की फिनिश है, ब्लैक कलर का इंटीरियर, ये डोर का मामला है सारा का सारा। और सीट्स हैं इसकी, पहले मैंने आपको बताया अंडर थाई सपोर्ट कम मिलती थी, स्पेस का थोड़ा सा मामला था, बट अब वो बहुत ज़्यादा बढ़िया कर दिया गया है। बैठ के बात करेंगे, देखो बैठ गए, लेग रूम देख लो बहुत बढ़िया है, नी रूम लेग रूम बढ़िया है। यहाँ पे एसी वेंट, सिल्वर कलर की फिनिश और यहाँ पे चार्जिंग के लिए सपोर्टेड टाइप सी और यहाँ पे फ़ोन रखने के लिए स्पेस, ठीक है। ये हो गया। हैम्प तो बहुत ही कम है, इससे कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। पीछे पॉकेट्स हैं, ऊपर आपको सेकेंडरी लाइट्स मिल जाएगी, ठीक है। ये हो गया। और सीट आपको सिक्सटी फोर्टी का कुछ भी नहीं है, पूरी की पूरी सीट ही इसमें आपको डाउन करनी पड़ेगी अगर आप करना चाहें तो, ठीक है। और जिसके हेडरेस्ट हैं एडजस्टेबल पीछे वाले नहीं मिलेंगे, ठीक है। पूरी की पूरी सीट गिरानी पड़ेगी तभी आपको इसमें स्पेस मिल सकता है, ठीक है। ये तो हो गया पूरा भाषा, आगे का पीछे का सब बता दिया मैंने आपको। पीछे की बात कर लेते हैं बूट की, तो इसकी डिग्गी, बूट मीन्स डिग्गी, डिग्गी में आपको देखने के लिए मिलेगा तीन सौ अट्ठासी लीटर का बड़ा सा बूट स्पेस। पार्सल ट्रे नहीं मिलती है, अगर आप लगवाना चाहें वो अलग की बात है। यहाँ पे कुछ हुक मिल जाएंगे आपको लगाने के लिए, सॉरी कुछ भी टंगाने के लिए, लगाने के लिए, टंगाने के लिए हुक मिल जाते हैं, ठीक है। और इसमें एक स्पेयर व्हील मिलेगा हमारा नीचे, तो ये एक इंच छोटा होगा, यानी कि सिक्सटीन इंचेस के अलावा मैंने आपको दिखाया था टायर की प्रोफाइल, ये फिफ्टीन इंचेस है, तो ये मिल जाता है। अब जो हमारी लास्ट में बात रह जाएगी इसको बंद करने के बाद, वो रह जाती है हमारी इंजन के बारे में, यानी कि मेन पॉइंट के बारे में। ऑन कर लेते हैं बोनट को और अब बात करेंगे हम अपने इंजन के बारे में। इसको यहाँ से मैंने कर दिया हूँ, इसको हटाओ और अब करते हैं इंजन के बारे में बात। सारी के सारी डिटेल जो भी है मैं आपको दे देता हूँ। तो भाई साहब इसमें आपको जो इंजन में स्पेसिफिकेशन मिलती है वो मैं आपको बताता हूँ। 1.2 लीटर का फोर सिलेंडर पेट्रोल इंजन इसमें आपको मिलता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा रिफाइनमेंट और कंपनी ने इस पर खूब अच्छा खासा काम किया है, बहुत ही बढ़िया वाला काम किया है भाई साहब। इंजन में नॉइज़ नहीं, अगर गाड़ी स्टार्ट है ना आपकी, तब आपको अंदर बैठ के पता भी नहीं चलेगा गाड़ी आपकी कब में स्टार्ट है कब में बंद है, ठीक है। पावर की बात करूँ, आपको 83 bhp की पावर, 114 एनएम का टॉर्क इसमें आपको मिलता है। ऊपर देखो इंसुलेशन कवरिंग की कोई ज़रूरत नहीं है, कंपनी ने अच्छा खासा काम किया है भाई, ठीक है। ABS, EBD, ESP, traction control, hill hold control और आपका बहुत सारी मतलब व्हीकल स्टेबिलिटी वाले सारे फीचर्स इसमें आपको देखने के लिए मिल जाते हैं, जो कि मैं आपको बता चुका हूँ। आगे आपको डिस्क ब्रेक, पीछे ड्रम ब्रेक और आपको मैं ब्रेकिंग से सारे सेफ्टी फीचर आपको बता चुका हूँ। छः एयर बैग हैं, H T K plus variant है और अंडर टेन लैक्स नौ लाख नब्बे हज़ार रुपये इसके एक्स शोरूम प्राइसिंग है। तो मैं कह रहा था आपको दस लाख रुपए के अंडर में ये वाली गाड़ी मिल जाती है। इतने सारे फीचर्स में मिल जाते हैं। एक चीज़ की कमी लगी है मुझे, दो चीज़ की, मतलब इतने सारे फीचर होने के बाद बस एक ही चीज़ की कमी थी, वो था इसका क्रूज़ कंट्रोल और आपका सनरूफ। ये दो चीज़ वैसे खैर टॉप मॉडल में मिल जाएंगी, ऐसी कोई बात नहीं है, मगर इस वेरिएंट में आप मुझे बताना वीडियो कैसी थी हमारी। अंडर टेन लैक्स रुपीज़ में किया की Sonet H T K plus variant, जो कि मैंने आपको बताया, पूरी की पूरी डिटेल्स दी हैं, सारी स्पेसिफिकेशन मैंने आपको इस गाड़ी के बारे में दे दी हैं, ठीक है। वीडियो कैसी लगी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाके ज़रूर बताना। इसकी प्रोफाइल के बारे में मैं आपको सारी चीज़ें, जितनी भी इन्फॉर्मेशन है, मैं आपको अपने अकॉर्डिंग वन बाय वन करके दे चुका हूँ, ठीक है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो भाई साहब बिना सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाना। ऐसे इन्फॉर्मेटिव टाइप की वीडियोज़ मैं आपके लिए आगे भी लाता रहूँगा और लाता रहता हूँ, ठीक है। और वीडियो कैसी लगी यार मुझे जरूर जाके कमेंट सेक्शन में बताना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ओके, अब मिलता हूँ आपको।